नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं TV30 India का विशेष कार्यक्रम सुन लो नेताजी और मैं हूं आपके साथ राजदीप तोमर। दर्शकों, आज के हमारे इस एपिसोड में हमारे साथ मौजूद हैं बसपा के नेता मनोज पंडित जी। उनसे हम बात करेंगे, जानेंगे सिकंदराऊ क्षेत्र के बारे में और बसपा से चूंकि वो दावेदारी पेश कर रहे हैं तो क्या कुछ है उनके पिटारे में, ये सारी चीज़ें हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मनोज जी। मनोज जी, आपका स्वागत है TV30 India पर।
नमस्कार सभी दर्शकों के लिए।
मनोज जी, बसपा आपने ज्वाइन कर ली है और बसपा से आप अब दावेदारी पेश कर रहे हैं, टिकट के लिए जो है डिमांड कर रहे हैं। खैर वो पार्टी किसको टिकट देगी नहीं देगी ये पार्टी का फैसला होगा, लेकिन आप मैदान में हैं तो सबसे पहले ये जानना चाहेंगे कि बसपा, क्योंकि पिछले समय में आप समाजवादी पार्टी से भी जुड़े रहे, पत्रकारिता के क्षेत्र में भी आप रहे, तो बसपा कैसे? क्योंकि बसपा अब जैसा लोग कहते हैं कि डूबती नाव है, डूबती नाव में लोग जो है सफ़र नहीं किया करते, तो बसपा कैसे याद आई?
असल में बसपा का जो हमने शासन देखा और बसपा के शासन में वास्तव में बसपा ने जो ठाना वो किया, जैसे कि अंबेडकर गांव के लिए उसने सोचा तो अंबेडकर गांव को बनाया। अभी तक की जितनी भी सरकारें आती हैं वो सिर्फ सोचती हैं, लेकिन वो अंबेडकर गांव बनाया, अंबेडकर की सड़कें बनाई, अंबेडकर लाइट लगवाई, उस पर चलते तो सभी हैं, देखते सभी हैं। उनका एक एम था। सबसे बड़ी बात क्या थी, बहन जी जहाँ आती थी मैं देखता था आ रही हैं हाथरस ज़िले में, खनक अलीगढ़ ज़िले में होती थी, गड्ढे अलीगढ़ ज़िले में भरे जाते थे या एटा ज़िले में, डर था उनका। अभी तक उनके मुकाबले किसी सरकार का डर नहीं रहा जब से मैं देख रहा हूँ।
यानी कि आपको लगता है जो शासन का जो कार्य करने का तरीका था प्रदेश सरकार का, जो मायावती जी के शासनकाल में था, वैसा शासनकाल आपने भी नहीं देखा है, वो एक चीज़ ने आपको प्रभावित किया। इससे पहले आप समाजवादी पार्टी में भी रहे, तो समाजवादी पार्टी ने भी कुछ ना कुछ आपको प्रभावित किया होगा और फिर उसे छोड़ने की वजह?
समाजवादी पार्टी में मेरा मन नहीं लगता था, क्योंकि एक विशेष उस उनके लिए काम करते थे वो लोग। मुझे प्रदेश का पद भी मिला था, राजभर जी उस समय प्रदेश अध्यक्ष थे, मैं लखनऊ उनसे नॉर्मली मिला था, मेरा घर है लखनऊ में भी, चाचा जी रहते हैं मेरे, तो उन्होंने मुझे प्रदेश के पद के लिए ऑफ़र भी किया था, लेकिन मेरा मन नहीं माना था और उस टाइम मैं थोड़ा छोटा भी अपने को महसूस करता था, तो मैंने पार्टी में आगे बढ़ने का काम नहीं किया।
व्यापारी नेता, व्यापार जो आप एक मंडल है उसके आप अध्यक्ष भी हैं, व्यापारी नेता और राजनीति की तरफ क्या नहीं लगता कि आपको व्यापारियों की सेवा करनी चाहिए थी, फिर राजनीति में आकर प्रॉपर राजनीति जो मेन स्ट्रीम है राजनीति की उसमें आकर आप और कुछ करना चाह रहे हैं?
जी, ये नगरपालिका का मैंने चुनाव लड़ा था पिछली बार, लेडीज सीट थी। मैंने अपनी मैडम कविता शर्मा को मतलब बिना पार्टी के निर्दलीय लड़ा और मैं जीता। मेरी मैडम सभासद हैं इस टाइम नगर पालिका में। तो वहाँ की मैंने जो स्थिति देखी, स्थिति का मतलब ये है कि विकास तो होता है, लेकिन विकास विकास के नाम पे आधा पैसा भी नहीं लगाया जाता, जिससे कि हमारी सिकंदराऊ का जो विकास है वो अपूर्ण है। जो भी कार्य होते हैं वो आधे हो पाते हैं, मतलब होते तो पूरे हैं लेकिन अच्छी क्वालिटी के नहीं होते। इसलिए मुझे लगा कि कहीं ना कहीं सिकंदराऊ को आगे बढ़ाने के लिए अच्छा आदमी आना चाहिए। अगर मुझे मौका मिलता है तो मैं करूँगा अच्छा काम।
कौन सी वो आ, काम थे जो आपने देखे होंगे, क्योंकि आप अब जन लोगों की जनता के बीच में जाते हैं, लोगों से मुलाकात करते हैं, तो तमाम लोग आपसे अपनी बातें रखते होंगे। कौन से ऐसे वो काम है जो पिछली पंचवर्षीय में आपके यहाँ के जो नगर पालिका के अध्यक्ष हैं उनके द्वारा किए गए लेकिन लोग उनसे संतुष्ट नहीं थे, या कुछ काम जो रह गए, वो ऐसे कौन से काम है आपको लगता है?
नगर नगर पालिका में जितने भी काम होते हैं वो ये समझ लीजिए कि उनकी क्वालिटी बहुत गिरी हुई होती है। उसका कारण सब जानते हैं कि उसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें बट जाती हैं। जो भी काम हुए हैं, जैसे लेटरिन बाथरूम लगे, सारे टूट गए, प्लास्टिक करोड़ों रुपया लगा, और भी बने हैं तो उन पर ताला लगा हुआ है, वो सुचारू रूप से काम नहीं करते। जैसे हम लोग बाहर जाते हैं, देखते हैं, वहाँ व्यवस्थाएं होती हैं, अच्छी होती हैं, यहाँ भी हो सकती हैं वो, अगर आदमी करना चाहे, क्योंकि पैसा तो यहाँ भी खर्च हो रहा है। जब पैसा खर्च हो रहा है तो उसको हम अच्छा क्यों नहीं कर सकते? उसको अच्छा करने के लिए एक अच्छे आदमी की ज़रूरत है। अच्छा वो कोई भी हो सकता है, कोई भी। आज से पचपन साल पहले यहाँ सालिग्राम जी चेयरमैन, हमने नाम सुना है, हमने नहीं देखा, उनकी क्वालिटी आज भी जो है सिकंदराऊ के लोग याद करते हैं। सड़कें बनी हुई हैं, यहाँ का पार्क है, नेहरू पार्क बहुत बड़ा, वो भी वही बना के गए थे। तो पचपन साल के बाद आखिर ऐसा चेयरमैन क्यों नहीं आया जिसका कि नाम हो? इसके पीछे कोई ना कोई कारण तो है। आज बस इतना ही है कि यहाँ अगर मुझे मौका मिलता है तो पचपन साल पहले जो चेयरमैन थे उसको मैं दोहराना चाहता हूँ। लोग बाग याद करें मुझे, मेरे बाद भी याद करें कि हाँ उनके बाद एक ये चेयरमैन आए और काम करके गए, बढ़िया काम करके।
यदि मान लीजिए बसपा आपको जो है मौका देती है और यहाँ के लोग हैं, जो जनता है वो आपको पूरा समर्थन देती है और आप जो है नगर पालिका अध्यक्ष चुने जाते हैं, ऐसी स्थिति में वो कौन से काम हैं जो आपको लगता है कि ये आपके द्वारा सबसे पहले किए जाएंगे, जिसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत जो है नगर पालिका सिकंदराऊ को है?
देखिए, नगर पालिका के जो कार्य होते हैं वो बहुत लिमिट में ही होते हैं। जैसे कि बस स्टैंड तो हम बना नहीं सकते नगर पालिका के द्वारा, ये तो सरकार ही बनाती है। बसें चला नहीं सकते, लेकिन गली बनाना, लाइटें लगवाना, खरिंजे बनवाना, और जैसे गरीब लोगों के लिए यहाँ पर कोई बढ़िया व्यवस्था धर्मशाला की नहीं है, जो कि जो दर्द अब गेस्ट हाउस तो बन गए हैं लेकिन गरीब लोग उसको वहन नहीं कर पाते, तो कम से कम एक इस टाइप का गेस्ट हाउस टाइप से धर्मशाला हो जिसमें गरीब लोग अपने उसमें कर सकें। और बस इसमें मैं यही कहना चाहूँगा, पैसा तो सभी लगाते हैं लेकिन वो सही ढंग से नहीं लग पा रहा। सड़कें साल दो साल में टूट जाती हैं, नल जो लगते हैं वो दिखाया कुछ जा रहा है, लग कुछ रहे हैं, तो वो बस सही ढंग से काम होना चाहिए, विकास तो अपने आप हो जाएगा। जी काम जो हुए हैं, काम जो हो रहे हैं अब भी और जो होंगे आगे वो अच्छे होने चाहिए।
अपने आप विकास होता चला जाएगा, उसमें करने की ज़रूरत नहीं है। बस उसमें जो जो मुनाफा है वो कम कर देना चाहिए, बंदरबाट है वो कम कर देना चाहिए, ये सब चीज़ें।
एक आपके जो विरोधी हैं वो आप पे आरोप लगाते हैं कि कैसे जो है अध्यक्ष को चुन लिया जाए जबकि वो यहाँ पे सिकंदराऊ में रहते ही नहीं हैं, खुद अप डाउन करते हैं, तो किस तरीके से लोगों के लिए दिन और रात में यहाँ पे उनके दुख दर्द में उपस्थित रहेंगे?
ऐसा नहीं है मैं यहीं रहता हूँ, विरोधी तो कुछ भी कह सकते हैं, विरोधी तो कहने का उनको हक है और वो कुछ भी कह सकते हैं। बच्चे मेरे अलीगढ़ पढ़ते हैं, मेरा भाई एक बेटा अलीगढ़ में बिजनेस भी संभाल रहा है, एक यूनिवर्सिटी में है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि बच्चे अगर बेंगलोर में रहेंगे तो मैं बेंगलोर में रहूँगा, मैं तो यहीं रहता हूँ, ये मेरा ऑफिस है और कभी कभी ज़रूरत पड़ती है अलीगढ़ भी जाता हूँ। और वैसे भी लोग जिनके बच्चे नहीं पढ़ते तो क्या वो अलीगढ़ नहीं जाते, क्योंकि वो दिल्ली नहीं जाते काम करने? मैं यहीं रहता हूँ, यहीं पे मम्मी रहती हैं, सबकी सेवा करता हूँ मम्मी की। और, और ये तो जनता जानती है कि आठ आठ बजे मैं यहाँ मौजूद रहता हूँ तो कहाँ रहता हूँ, विरोधी तो कुछ भी कह सकते हैं।
बसपा से आप प्रयास कर रहे हैं, दावेदारी अपनी पेश कर रहे हैं, और भी कुछ लोग हैं जो बसपा से दावेदारी पेश कर रहे हैं, आपको क्या लगता है उनमें और आप में क्या वो डिफरेंस है जिसकी वजह से जो बसपा का शीर्ष नेतृत्व है वो आपको चुनेगा?
मैं छः महीने पहले बहन जी से मिला, बहन जी का आशीर्वाद मिला और बहन जी ने मुझे संतुष्ट किया कि आप जाइए, और बहन जी मुझे मौका देती हैं तो मैं लड़ूंगा और अन्यथा किसी और को मौका मिलता है तो मैं उसको लड़वाऊंगा। मैंने एक ही बात कही कि आदमी अच्छा आ जाए, विकास होगा, पूरा पैसा लगना चाहिए तभी विकास होना है। वो कोई भी आ सकता है, मेरी जगह कोई और भी अच्छा काम कर सकता है, ऐसा नहीं कि मैं ही कर सकता हूँ। सिर्फ मन में बात होनी चाहिए अच्छा काम करने के लिए, सही ढंग से काम करने के लिए वो विकास होता रहेगा। सिकंदरा का विकास होना चाहिए बस।
अगर बात की जाए सिकंदराऊ की तो ये क्षेत्र जो है ये मिश्रित आबादी वाला क्षेत्र है, यहाँ पे हिंदू मुस्लिम सभी लोग मिलजुल कर रहते हैं। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी जो कि एक अलग एजेंडे पे काम करती है, आपको क्या लगता है कि यहाँ का चुनाव कितना आसान होगा, किसी को भी लड़ना, या आपको टिकट मिले या आपकी जगह किसी और को टिकट मिले बसपा के उम्मीदवार को?
देखिए, मिश्रित आबादी है, लेकिन ये छोटा चुनाव होता है, इसमें ऐसा नहीं है कि वोट पार्टी को ही जाए, लोग, लोगों का व्यवहार है। अब जो मेरा कितना व्यवहार प्रभावित करता है लोगों को, और मेरा तो नारा भी है हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में भाई भाई, उसके तहत मैं लड़ रहा हूँ और लड़ूंगा। अगर मुझे मौका मिलता है, बहन जी मौका देती हैं और मुझे सभी लोगों का प्यार मिलेगा, ये मेरा, मेरे, मेरा मन कहता है।
यहाँ पर वर्तमान के जो चेयरमैन हैं, जो वर्तमान में हैं, वो समाजवादी पार्टी से शायद संभवतः उनको दावेदारी है और टिकट मिलेगी नहीं मिलेगी ये तो बात की बातें हैं, लेकिन ऐसे में क्या लगता है आपको उनसे और आपकी अगर तुलना यहाँ के पब्लिक करेगी तो क्या अंतर पाएगी?
उनको पब्लिक ने चेयरमैन बनाया था आज से दस साल पहले, और इकराम भाई चेयरमैन नहीं है, जैसे अभी आपने कहा इकराम भाई चेयरमैन है, उन्होंने एक लेडीज़ को लड़ाया था, जिसको इन्होंने अपना सपोर्ट दिया था और सपोर्ट के तहत उनको जितवाया। इकराम भाई चेयरमैन नहीं है, लेकिन हाँ ये बात है, इकराम भाई की चेयरमैनी में बहुत साझेदारी के लिए या उनकी दखलंदाजी रहती है। और ये तो मैं अपने मुंह से कहूँ अच्छी बात नहीं है, तो जन, जो सिकंदर राव की जनता है वो खुद ही कहती है कि अब उनके कार्यकाल को देखते हुए अब चेयरमैन उनको नहीं चुनेंगे और नया आदमी कोई देखेंगे, नया युवा जो शहर के बीच होगा और जो हमारी सुन सकता है, फ़ोन पर बात कर सकता है, ऐसे आदमी को चुनेंगे।
देखिए, जैसा कि आपने बताया कि जो कार्य आपके दिमाग में है जो यहाँ पे किए जाने हैं, लेकिन जैसे आप कह रहे हैं कि ये सारे कार्य जो है नगर पालिका द्वारा किए जाने हैं, अगर आपको मौका मिलता तो आप करके दिखाएंगे। इस तरीके के वादे तो तमाम राजनीतिक दलों के लोग करेंगे, चाहे वो कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी हों, चाहे वो समाजवादी पार्टी के हों या भारतीय जनता पार्टी के हों या अन्य किसी दल के हों, सारे लोग वादे करेंगे। तो उसमें आपको क्या लगता है, आपका विजन क्या है? आप किस तरीके से कि खाली वादे कर दिए, जब हम जीत जाएंगे तब प्लान करेंगे कि क्या करना है या किस तरीके से करना है, या कोई रोड मैप है, आपने कुछ प्लान कर रखा है कि उस तरीके से ये काम होंगे?
सिकंदर राव की जनता का सबसे पहली शिकायत यह है कि सिकंदर राव में पानी का टैक्स जमा होता है, जबकि सिकंदर राव की जनता को पानी नहीं मिलता, क्योंकि टंकियां यहाँ काम नहीं कर रही हैं। जो पचपन साल पहले जो भी चेयरमैन थे शालिग्राम जी, जिनका मैं अभी नाम भी लिया था, वो यहाँ पर अंडरग्राउंड जो डाल के गए थे पाइप, वो सब ख़राब हो चुके हैं। एक तो वो पानी की व्यवस्था करी जाएगी शहर सिकंदर राव के लिए, और उसके बाद जैसे मैंने धर्मशाला के लिए बोला, गरीबों के लिए धर्मशाला नहीं है, क्योंकि मालदार लोग तो चले जाते हैं, ले लेते हैं, वो अपनी समरसेबल लगा लेते हैं, पानी ले रहे हैं जैसे भी, लेकिन सही मायने में जो गलियों में गरीब लोग रह रहे हैं उनको पानी की व्यवस्था की कोई व्यवस्था नहीं है, उन्हें दूर नल से लेना पड़ता है, नल बैठ जाते हैं, शिकायत करनी पड़ती है, आठ आठ दिन में ख़राब होते हैं। तो धर्मशाला है, पानी की समस्या है, और बिजली की जो समस्या है, लाइटों की, जो गलियों में जहाँ तार नहीं जा पाते तो वहाँ पर व्यवस्थाएँ बैटरी की और उसकी व्यवस्थाएँ करी जाएंगी और उस सब विकास के रूप में करी जाएंगी।
जनता जनता क्यों चुने आपको? कोई ऐसा एक रीजन आपको लगता है कि नहीं ये क्वालिटी आपके अंदर है या आपने ऐसा कुछ करके दिखाया जिससे लोगों को विश्वास है कि उसके आधार पर जनता आपको चुनेगी तो वो निराश नहीं होगी? ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिनके आधार पर जनता आपको चुनेगी?
जनता चाहती है कि युवा आए और कुछ मैंने काम भी किए हैं, अब मैं काम को गिना तो नहीं चाहता। जनता के गरीब आदमियों के लिए मैंने काम किए हैं। पापा जी थे मेरे एक साल पहले, उनसे भी कराई, मम्मी के द्वारा भी कराता रहता हूँ। अभी मैंने मम्मी के द्वारा छः रिक्शे बंटवाई विकलांगों के लिए, मैंने कंबल भी बांटता रहता हूँ। यहाँ गरीब लोगों के आग लग गई थी, मैंने करीब डेढ़ दर्जन गरीब लोग थे, सबको इक्कीस इक्कीस सौ रुपये दिलवाए, जिन्होंने अपने काम दोबारा से शुरू किए। यहाँ जैसे आपका जो हमारा मरघट है, वहाँ पर मैंने एसी के बॉक्स लगवा रखे हैं जो फ्री में दिए जाते हैं। कुछ ऐसे काम मैं करता रहता हूँ जिससे कि जनता जानती है कि मैंने पहले से काम किए हैं और जनता मुझे चुनेगी तो मैं खरा उतरूंगा, ये मेरा मन कहता है, मैं खरा उतरूंगा, बाकी सब तो जो भी कहें।
बहुत बहुत धन्यवाद मनोज जी, आपने बहुत ही बेबाकी से तमाम जो प्रश्न थे उनके उत्तर दिए और बताया कैसे आपकी क्या प्लानिंग है और किस तरीके से अगर आपको मौका मिलता है तो आप जो है लोगों की सेवा कर पाएंगे। हमारे साथ मौजूद थे मनोज पंडित जी, बसपा के नेता हैं और दावेदारी पेश कर रहे हैं यहाँ से नगर पालिका sikandra rao से और चुनाव के लिए दावेदारी पेश कर रहे हैं। अगर पार्टी इन्हें मौका देती है तो ये चुनाव लड़ेंगे और लोगों के बीच में आएंगे। इसी तरह की किसी और शख्सियत के साथ हम अपने अगले एपिसोड में मौजूद रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।
आप देख रहे हैं TV30 India, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड।